इसको बोलते वाई वेरी कोस वेरी से अब एक गोली इतनी बड़ी एक गोली छोटी तो यह क्या है मेडिकल है प्रोब्लम है जा रखना जो पेहनिस में प्रोब्लम होती है एक तो कहीं कि चमड़ी उपर नहीं जाती दूसरा आपके लिंग में एक ही होल होना चाहिए जहिंद सबी साथियों को जितने भी बच्चे से जीडी की तयारी कर रहे हैं जिन्होंने पेपर दे दिया है उन सब के लिए सबसे जरूरी पार्ट है मेडिकल क्योंकि आप मेडिकल में पिछड़ गए री मेडिकल का मुका मिलेगा नहीं इसलिए आज का यह वीडियो पूरा का बुपेंदर नाइक कहां से उडिशा से अभी सेस्जीडी का पेपर देखे आ है कितने क्यूशन करके है भाई मैं 63 कितने 63 63 क्यूशन करके है पिछली बार इसके यहां की मेरिट कितनी थी 47 47 नमबर मतलब एक सुस्ची में से इस बार इसका काम 100% हो जाएगा अगर यह फिज मेडिकल के कुछ ऑप्टिकल देख लेते हैं मेडिकल के लिए हाइट भी नफ्य ध्यान रखना अभी इसकी हाइट कितने वह मैं आपको बताता हूं आज आवा इधर शिदा ख़़ाओ बिल्कुल जब भी हाथ ऐसे पूरा शिदा गर्दन सामने द्यान रखना ज्यादा ना तो उपर देखना है और जाए ना ही नीचे देखना है बिल्कुल करेक्ट देखना है सामने इसकी हाइट है एक सो तेतर सेंटिमीटर पॉइंट फाइट फाइट है इसके अनुसार इसका बजन मेक्सिमम तेतर केजी तक हो सकता है कितना हो सकता है तेतर केजी यह नीचेतर हाइट है कितनी है देखो इधर 173 हाइट है इसका मतलब आगे का एक खटा दो मेक्सिमम वजन कितना हो सकता है 73 केजी लेकिन ध्यान रखना ओवर वेट अगर 73 से उपर गया तो 100% ओवर वेट मिलेगा अगर आप उसे इसका सही वजन कितना होना चाहिए तो 130 केजी पर बिल्कूर परफेक्ट वजन है 65 केजी कितना है 8 केजी कम 65 केजी वजन होना चाहिए कम से कम लड़कों में कितना वजन होना चाहिए 45 केजी वजन कम से कम हर एक लड़के में होना ही चाहिए अगर कोई लड़की है वेचे तो लड़की इस वीडियो को ना देखे अगर फिर भी कोई किसी के लिए देख रहा इसका वजन है 72 केजिए बेटर केजी में आजा उदर कितना तो बेतर केजी वेड़ तो भार नहीं करेंगे लेकिन सबसे बेच वजन कौन सा होगा 65 केजी यह यह दो तिन केजी बजन कम कर लेता है व्यश्टा कि अभी रन्निंग के दोरान हो जाएगा इसका वजन कम तो इसके लिए सबसे बेश्ट होगा आप देखो medical के सुरुवात में सबसे पहले जो health होता है वो होता है body के दो सेफ है इसका इस परकार यहीं से खड़ा हो जाँ सबसे पहले आपका चेक करेंगे सरीर का जो पाठ है वो इस परकार से खड़ा ह流 जो जा हलके से पेरों में थोड़ा सा गेप होना चाहिए अगर कोई टेड़ा मेड़ा खड़ा दिखे कर दो मैं उसको पैचान लूगा आजा सोटू हाँ आज़ा इधर खड़ा हूँ अभी जैसे नॉर्मलरी वहां खड़ा था वेश्य खड़ा ओ यह देखो दिखाई देरा तुमको तो दिखाई देरा इसके जो कंदा है यह अलका चाहा नीचा है सीधा खड़ा हूँ अब हाथ को यूँ कर इसे खड़ा होना है खड़े होते समय द्याया बढ़ा रखना है बिल्कुल सीधा खड़ा होना वहां पर डीला डाला खड़ा नहीं होना किसी बिमारी का कि क्या पता मेरे अंदर कोई बिमारी होती अगर कोई गाड़ी चला रहे हैं मानके चलो गाड़ी चल रही है रोड़ पे अगर गाड़ी में प्रोब्लम होगी तो सबसे पहली बात तो यह ठीक है उसके बाद में देखो बोड़ी में सबसे पहली चीजे चेक ह सके सकते होती है इस प्रकार से से घर। खड़ा वहाई जासी था मनें ने संगा यह 15 उसके बाद विच में इतना थे होना जफिए द्यान रखना विल्कुल इस प्रकार से है siete voll आप प्रप बोडी इसका झैसे पूरा हम वाप पैर मिला Right host फ्रेलि ही क्या एक होती है क्या है ड़ाकनीdest यहांगा तो बोडी स्टेक्चर इसका जैसे पूरा का भूरा ठीक है, हाथों का एंगल देख लिया, अब हम शुरू करते हैं इसका पूरा का पूरा मेडिकल, उपर से नीचे तक सबसे पहले कि सपार्ट का कैसे मेडिकल होता है, ज्यान से देख ले ना भई, ठीक है, सारे गर देखने सबसे पहले क्या चेक होता है आई चेक होती है ठीक है क्या चेक होती है आखे चेक होती है आखो के कौन-कौन से पॉइंट होता है एक तो पेन वाला इसके पासे पेन यह पेन वाला इसको बोलते पिन पॉइंट तेरे को इस पे नज़र रखना है ठीक है वो इसके हिसाब से इ भी बिल्कुल सही है कोई इसा है जिसका »पेन unfortunately मतलब यह आज भी है जिसका ठीक है वल्कुल है जलता है बहुता है कि यह सबसे बड़ी प्रोबलम है अगर किसी भी समाधान है नहीं उसको फिर फोर्च की तैयारी नहीं करनी से ही क्योंकि कलर विजन यह जनमजात होता है और इसका अभी तो कोई इलाज है नहीं हाँ इसके लिए संग्लासे जा गए हैं तसमें लेकिन उसे आप मेडिकल में फिटे नहीं हो सकते ठीक है तो कलर विजन चलिए इसका देखते हैं बाई ऐसे खड़ा हो जाओ आँ आठ चाहिए उन्टीश किप्टी सेवें है त्री जा रखना कलर विजन में ऐसा नहीं है कि जिसके कलर विजन होगा उसके यहां पर प्रोब्लम होगी ऐसा नहीं जा रखना यह तो हर कोई बच्छा पढ़ देगा जिसके क्वमियन कैंव चंव बिए सब्सक्राइё Sowों अहीं तो सब पढ़ड़ेगा जो प्रोबलम होती हैं फो होती इस कितना वह यह लिगति हूंरा का मतलब आपके मतलब कलर विजन का सबी जह को यह लोग दिखरा सबीकों डियल कितना इंपाट नहीं नहीं हchl्या करें है कोई है सब को दिखरा है किसको नहीं दिखराथ को दिखरा है yeah तो ये वाली लाइन पड़नी है, जो नीचे वाली लाइन दीवwenी है, ये वाली लाइन पड़नी है. दिखा ये दे रहा है, पड़नी. एक आंक पर हात रखें. इस साइड से पड़. A, U, T, Hby, M, X, V. बेलकुं सही, दूसरी आंक पर हात रखें. अब जहां पर में उगली एक रहा हूं वह बताना है तो इसकी आइज की जो तीनों की तीनों टेस्ट है वो बिल्कुल सही है यह नहीं आखे बिल्कुल सही आँखों में तीन टेस्ट होते हैं कल्डर विजन पेंट पॉइंट और तीसरा तीस को पता है तक दब्ट वा इसको पता है क्यों पता नहीं एक और होता आँखा अब है रिजर लाइट वाला यह नहीं अगर एगर किसी बच्चे ने लेजर औपरेशन करा रखा है तो एसे जी डी में तो चल झाएगा लेकिन आर्मी में आर्मी में उसको कैसे पकड़ते टेंट के अंदर लेकर जाते हैं ठीक है एक अगबार पढ़ाए जाता है अगर आप इस परकार से अगर पढ़ लिए इस परस तरीके से इसका मतलब आपके बिलकूल है सही ठीक है लेकिन जिस वच्छे शिक्स होती है वह आराम से उसको पढ़ पाता है समझ गे बात को तो यह होता आँख में अब आजाते हैं नाक प आईञेब होने का ऐएगा नाक में पुंट होता वैडिएनस का ठीक है डिनस का है ट्रीक में बोलते हैं जो नाक ही है द सा लेकिन डीनस नहीं देखने देखे किसी का है तो वह नोर्मल पॉइंट है तूट जाता है एक हलका सा ओप्रेशन होता है किसी के नजर मुझे आ नहीं था थो और पडूशियों को देखो रहें नाक सही है क्या जादा सही से देखना कहिं ओको शर्दी बी लगी वोई है नाक से क्या होता है यह स्नुम्स बड़ा वब होता है उसे ना काकर क्या हो जाता है ओप्रेशन से ठीक हो जाता है दो से चारजार रुपे अपने यह पे अभे राज नाम का बच्चा था वह आर्मी में लग गया है आर्मी किस लगा तेक्णिकन साथी finger पॉइंट मिला था और तक हो गया था ठीक है इसके बाद में है कान कान भल मिशीन पॉर्फ होते वह भी देखना आप जब मैं कान की परसीन को एक्टिव करता हूं तक तो आपको बता ज़ता हूं नजदी गार्थ जो दाना उसका मेडीकल कई नहीं होता है अगर आपके 28 दान परो परोपर नहीं हुए कितने दात हैं है अठाइश नाथ आपके परोपर होने चाहिए अगर आपके अठाइश दात परोपर नहीं है तो आपको मेडिगल परोबलम है अब इसमें एक चीजह और आती है कहिंगे देखा होगा आपने तृट डिस बेलेंस अरे साइड़ों में दात तो इसका कोई मेडिकल पॉइंट नहीं होगा मुह खोड़ पूरा दात पूरे हैं कोई प्रोब्लम नहीं है डिस्वेलेंस का कोई पॉइंट नहीं होगा दिखा देखिए इसके एक टीट है अगर आपके भी एक टीट को निकाल जेकरका इसका कोई पॉइंट भी नहीं होता है जहां रखना जावते हैं तेरे यहां पर एक एक स्टेट लग रहां इसको आजकल और दो क्या करते हैं तासे भी हो जाते हैं यह ठीक है लेकिन कराने के जूरत करनें नही भाइन DAS कहां ससा भाइब को अंदर से बाहरा उखेंते इसके पार शिरये पार जाएंसे इसके बाहरा इनसे सागा अन्दर से बाहर की उखना हिए डाया बाहर। नचान आप जबन फीटा टेकर मेडारी का फिर थे मतितमर्यिक उन्मा घा गजैता है खान लेता ना ना उंगली में देखना आहाओ यह विता दिया यह उंगली इसकी देख लोग फिर मेरी देख लो यह देखा इसके बी जो टी तरे पूरा पानी के वज़े से और का खराब तो जिसके दांत खराब हो सके पानी के वज़े से उसका पॉइंट नहीं द्यान रखना और डिस्वेलेंस का भी कोई कान में देखते हैं कि इसका कान का जो परदा और ना यह देखान के ब कुझा से और किसी का काना है अगर आगर इसको प्रण आख उसके परदें च्यले यह उसको इसके प्रोब्लम है ईसका कान बिल्कुल साव है और ना है इसके कान में कोई प्रोब्लम है यह देखो यह रहा इसका पर्दा दिखाई दे रहा भाई अरे तुमको दिखाई दे रहा है यह सर ना बोल दो यह लिए इसके बाद में जो अगला पॉइंट चेक होता है कान के बाद में फिर क्या होता है देखो उपर का हो गया सारा सिस्टेम भेंग यह तो गया फेस के सारे पॉइंट ठीक है इसके बाद में चेक होते हैं हाथ हातों में चेक होता है एक तो हातों का क कि वाइब करते हैं कि या घुट जो तो अच्छी बात है अगर किसी के आथों में कंपन होता है तो उसको वजन उठा के रहना चाहिए ऐसे मेक्सिममम टाइम और उपरहादा है या सइडमे वजन उठागे उसके ज्यादा ज्यादा करनी चाहिए ताकि उसके आतों में क्या नहों बाइप्रेंस पर दूसरा ओता हात का इंगल किसी का टुछ होती हो कौनिया इसे करो देखें सारे इसे करो कि नहीं नहीं है तरगे करो देखें कि अरे किसी का इसाथ इसके कौनिया टच हो रही हो नहीं है तो बहुत अच्छी बात है किसी के अगर कौनिया टच नहीं हो रही है क्योंकि अगर यहां से कौनिया टच हो जाती है दोनों की दोनों बोटेशों पीडिकल में एक प्रोप्लेम मैं यह चेक होता है उसके बाद पर तो यहां jsan पुर्ण है पुर्म प्रोंस प्रोप्लम है और करने के काम में निन है उससे इसमें पर कि तक में आता है उसके पेरों में भी पुसीन आता है तो उसको क्या करना चाहिए उससे क्या वो नमी शोख लेगी और मेडिक राद दिन तो पक्का दोना चाहिए ताकि उसका काम हो जाए जैसे इसके कोई प्रोब्लम नहीं बिल्कुल फिट रही है ठीक है तो यह होते हैं आतों के यह निपल्स है ना यह बिल्कुल प्रफेक्ट होने चीए बराबर टेडा मेडा नहीं होना चीए बिल्कुल बराबर होने चीए निपल्स ठीक है दोनों निपल्स एक बाद टेप दीती मैंने किसी को शेलो देखना अब तुम में से किसी का लग रहा भाई निपल्स उपनी निचे ऐसे पता थल जाएगा कि यह देको सकी जो लाइन बनती है यह बिल्कुल शीधी होने चीए उदर घूंबाई यह देखो जो लाइन बनते है नीपल्स की यह बिल्कुल सिधी होनी चाहिए अगर किसी नीपल्स ऐसे उपर नीचे होते हैं ज्याधा इसमें दिकता है प्रोब्लम तो इसको भी फिर पॉइंट की प्रोब्लम हो सकती है इसके बाद में शीना फुला पुड़िया से कि अब दस से उल्टी गिंती शुरू कर नो आठ साथ पांथ छे चार तीन दो एक छोड़ एक बार अब पुरा शीना फुला अब गिंती कर दस से उल्टी शुरू दस नो आठ साथ छे पांथ चार तीन दो एक इसका मतलब तेरे लंच बिल्कुल है सही है अगर किसी के अस्तमे की प्रोब्लम होगी तो इतनी देर साथ होड़े नहीं कर पाएगा इतनी देर साथ होड़े नहीं कर पाएगा सारे सीना इसका मतलब सब के लंच बिल्कुल है सई है इसका उदस्य यही है जो सीना फुला के सांस होड़ कराके आपसे काउंटिंग कर वाते हैं उसका सिर्फ और सिर्फ ا се कि आपके लंचो क स billion इन्प करते यह फ्र कट कट तरीका है इससे क्या होता है कि आपके लंख हो जाएंगे समझे बात को अगर हम किसी का इस नए इसके नई रूपट हुआँपृूइगा गल रोक ने चाहिए चेशय को गया एक अनल मेंटzego में फ्रल्श आइसे गांट होती है वो प्रोबलम में medical problem है बहुत serious problem है ज्यान रखना यह यंग एज में अकसर और यह medical problem है अगर आपके है तो आप इसका operation कराके निकाल सकते हैं उसके बाद भी medical fit हो जाएंगे लेकिन अगर आपके hair आपने operation नहीं कराया तो आपको फिर medical में problem होगी बाहर कर दिया जाएगा उसके क्या होती है के बाद में जो उपर की स्कीन है किसी स्कीन पर धबा है देखो इस प्रकार के अगर निशान स्कीन पर इसका कोई medical point नहीं है इसका कोई medical point नहीं होता रहता है किसी काले द्भाय आजा इस स्कीन मार के कोई बी मेडिकल पॉइंट नहीं होता ध्यार रखना इस बात का पूरा कोई medical point नहीं होता अब देखो इसके इसको बोलते लघ्षन क्या बोलते हैं अपने इस दर बोलते लघ्षन वेसी क्या बोलते हैं तुम्हारे उदर भी तुम लेकिन SSEGD में मैंने देखा है मेडिकल में इसमें बाहर नहीं करते हैं आर्मी मेडिकल में तो बाहर कर देते हैं देखा होगा तुमने नमुनो कि देखा है आर्मी मेडिकल में बाहर कर देते हैं और कई बार ले भी लेते हैं उनकी मर्दी ज्यादे तलती है वहां ठीक है तो तो sayशेवाइब करिट तो प्रोबलमदैनि दॉक्त बच्चे कि उसको समस्या है तो इसका इलाजा तो अलाग्स कुछ कुछ है नहीं यह थो बच्पंस है तो तो सूस्री वारी अज़सों कोई प्रोब्लम नहीं कोई निए निकाल देंगे तो सद्धीक है नहीं यह medical problem होगी होगी आजा भई इससे उपर की skin check हो जाती है इसके बाद में बारी आती है private parts की ठीक है private parts को हम सब से लाश में ले ले लेते हैं ठीक है तो उसके बाद में चलो नीचे से ले जाते हैं पहले शीदी उपर का यह body check हो गया पेट का कोई इससा चेक नहीं होता इसके में अग्सरा होता है जाने कि दो लोगा जो रीड के लिए होगा नीचे जुक पूरा जो रीड की हड़ी है अगर किसी बच्चे के इसमें problem है तो उसको तो 100% बार कर देंगी तो यह ना शरीर का इसका एक्सरा होता है से जीडि में आर्मी में नहीं करते हैं एक्सरा एसे ज inha especially vive hai यूरीन जो टेस्ट होता है उसमे ध्यान रखना यूरीन के लिए लिए लेटे लिए टेस्ट के लिए लिए तो पहले कुछ यूरीन नीचे गिरें दो इसके बाद में डबी में डालो पहले मद्धाल दो समझगे बात को पेले यूरीन है नहीं डालना है सबसे पेले क्या करना है कुछ बाहर गरने दो उसके बाद में ये तीन होती है जाच इसके बाद में आजाती है आपके नोखनी की प्रोब्लम पेर मिला अरे किसी बचे के नोखनी देखो इसके जो पेर है ये बिल्कुल सही है यह अगर एक उंगली का भी गेप है तो कोई प्रोब्लम नहीं सभी अपने पेर मिलाओ किसी के गुटने टच हो रहे हैं आजा भाई आजा जिनके गुटने टच हो रहे हैं वो इदर आओ इसे लाइन में खड़े जो उदर इदर जो एक लाइन में से खड़े जो हाँ हाँ बास बहुत है इसका इलाज भी बता देंगे सिधी लाइन से आजा गया तो हाँ मिलाओ जल्दी खड़े जल्दी खड़े इतना टाइम ठोटना है वो वीडियो देख रहे हैं उनको भी तो काम होगा ना कुछे रहे हैं तो फिर हैं कि वह रहरा पर हाँ हाँ इदर आ और यह जो फेस्टन होते इसको बोलते हैं तो इसको बोलते हैं वोलते द्यान रखना ठीक है अब इसको खौड़ने कोशिसे कर तोड़क चोड़ा नहीं कुड़ा इसके लिए एक साज आती है वह करने जुरूरी है एक तो बेल्ट बांद के स्वयाग्रों बेल्ट अता नोखनी वह मंगा लीजिए पर्भू मिलाओ देखे पेर इसके भी यह बाई आठा अगर अगर अटा सकता है तो प्रोब्लम नहीं है आ तेरे नहीं है प्रोब्लम अगर इसको नोखनी नहीं है तो सब्सक्राइब तो नोखनी नहीं है तो नोखनी नहीं होगी तो उसको मेडिकल पॉइंट नहीं मिलेगा हां यह देखो यह इसको नोखनी के एक्साइज करने की बहुत जूरत है यह नोखनी है अगर इस प्रकार से आपके गुटने भिड़ जाएंगे तो फिर प्रोब्लम है होगी छोटू थोड़ा सा एक्साइज करूं फेट पूरा का पूरा ही यह साथ लोगा वजन कम करने जूरता है नहीं नोख नाथिप नवकार यह प्रोब्लम नहीं है फेट्य है फेट लाड़े फेट वजान ज्यादा पर्भू थोड़ा पीछे करो पीरों को इतना बचाले तो कोई प्रोल्म नहीं थोड़ा सा प्यरों के इंगलों में फरके से एक पेर आगे पीछे किसे बराबर कर दों पिछे द इसके बाद में आता है पेर में लचक जैसे यह चल रहा इदर आ इदर अधर उधर चल किया एक बार हाँ इसके पेर में लचक अभी निकले की देखना में बताता हूं वापस चल इधर चल बेड़ दाहीं और लेट ही जा हाँ लूज़ रहे न यह देखो इसको बोलते है पेर कुछ नहीं कर रहा है कि एक गभरा और गफ्रा एक टाइट कर ले रहे लुजवन रहे है रही हम तो नॉर्मल रहे है लुज़री जिट का मारा भी पेर यह से पूला वा गैसे हैं तो मास पड़ गया है दिखा फीडोटर को यह देखो यह लुज़र का पॉइंट और भी किसी तो द्यानक ना एक लट्चक का पॉइंट है वो भी चेक किया जाता है मेडिकल के दोरा नोकनी के अलावा उसके बाद में चेक किया जाता फलेट फुट ठीक है आपकी पेरों की जो उंगलियां वो बिल्कुत सही होनी चीए बेड़ दानीचे बेट को टकंड़े दिखने साव इदर है यह मतन होना चाया आपका फलेट फुट नहीं होना समय होवNew कि जिसका पूरा पुरा चक्प्ता है है को भजन जादें व्रके आ पक्का होगा नहीं है कोई ल타ण्पूट में वड़ा यह देखो इसका बिल्कुल है सही इस प्रकार से होना चाहिए आपके गड़ा अलग से दिखना चाहिए यहाँ पर फलेट फुट नहीं होना चाहिए इस बहुत का ध्यान रखें खड़ा हो जावाई कि यह पेरों में इस पेशली यह चेक होता इसके अलावा चेक होता क्या वेरी कोज वेन उपर जंप कर कि सब्सक्राइब लगाओ देंगे दस-दस ऑगे डाउन अप डाउन लगाते रहूं लगाते रहूं लगाते रहूं तो थाज़ा भाई थाम पूरी पार्ट थमजा अगर किसी के वेरी को जवेन ऊपिश जांप आट वाते जैसे इसके कुछ नहीं यह कोई भी नस बाहर नहीं दिखनी अभी आपको दिखाते हैं जिसके वेरी को ज्वेन होती है उसकी किस प्रकार से होती है इधर अरे चलने दोड़े इसको पॉइंट भी मिला था आर्मी में इसी बात का इधर यह देखो है जंप कर दोड़ा यह देखना है थोड़ा इस फि आथे में वारूंगा ना प्रीसे होड़े जोड़ा जाएगी लग तो नहीं रहें लग तो नहीं नहीं लग रही है मजबूत लड़का यह देखो आजरी वीडियो में यह देखो यह जो घुच्चा बन रहा नहीं यह वाला इसको बोलते हैं वेरी कोज वेन ठीक है यह बनता है तो प्रोब्लम में लेकि ना इसका इलाज है आप उप्रेशन करा सकते हैं जा भाग जा इधर आजा यह होता है वेरी कोज अब इसके अलावा जो आ गया लाश्ट फाइनल बज जाता प्राइवेट पार्स का मेडिकर उसमें आपको बता जाता हूं सबसे पिछे जो brightest कि साइड होते है होल में 2.blog होते हैं ठीक है एक तो किसी के करता इ content होताएं जिसके क्या होता है Oczywiście की अगर ती जलन होगी पीछे की तरफ आपने देखा होगा पूरा इसे जुका के मिलिक है किसली तो ये का मैस भेआ पीछे का मैजाने हैं तो पीछेंसे की का जो होलो कैये तो होल एक श्य OH अगर तो पींड़ा हो जाता है लेकर तो फिर अनपीट होगा किसी महसा अलग अलग प्रकार होता है कहिंगे कट होते हैं अंदर की तरफ कहीं कर दो समझ के बाद सबकि अलग इलग टायब का होता है तो उसका समेरत है आप इलाज करा ले ना पहली ओप्रेशिंग से कराओ पहले कोशिस आप यह करें कि दिशी डोक्टरों से यह लाज करा आ क्योंकि और नहीं अगरो से एक declaration आ सब्सक्राइब, नो सब्सक्राइब मेडिकल होता है और शाइब करोऊ है कि अब जेए और वह बाइब जानाता है इस परकार से आप पकड़ोगे तो यह क्या ए दिजगा लगा के पकड़ इस परकार से पकड़ के देखते हैं ठीक है एसे अब एक गोली इतनी बड़ी एक गोली छोटी तो यह क्या ए प्रोबलमें धान अगना यह बहुत बड़ी बीमारी और इसका समेरेते इलाज भी करना स और यह मों कौन सा होता है यह दिखंखो दोलोग isa इस परकार से दिए अगर आप इनको ध्यान से देखों यहां हमको फारक दिखरा ऑन दे लिए इतना हो सकता है यहतनाँ मतलब हल्का 19- 20 हो सकता है उससे कोई प्रोब्लम नहीं दियान रखना अगर Lagno मतलब क्या में गभरा जाते हैं कि सेड में लिंग की पोजिशन होती है उस सेड का वर्षन नीचे होता है और ध्यान रखना जो बाएं सैड जी दर दिल है अपना उस साईड की गोली हमेशा नीचे रहेगे अरे रहती है जो 22 साइड जीदर दिल है आप अगर देखोगे तो उस साइड की गोली हल्की सी नीची रहेगी तो वो कोई प्रोब्लम नहीं है आपके जो वर्सन की चमडी होती है ना वो क्या होती है कई बार तो शिकूट जाती है और गर्मी में इसमें अगर आप रणिंग ह तो इसी उनीच बिस तक चलती है यह देखो शाइज हलका सा इनमें फरक है दोनों बड़ाबर तो नहीं है इतना फरक चल जाएगा लेकिन अगर आपकी गोली आ इस परकार की है तो यह क्या है यह प्रोब्लम है जान रखना इस परकार से आपकी गोली नहीं होनी चाहिए ग पीन गोली भी होती है समझने बात के बात को अबापके घ्रवार मोई जो पर बंडेश में से मेरे को बता देना अकiziert अगर किसी की चमड़ी उपर नहीं जाती यह से उसको बोलते फिमोसिस एक छोटा सा ओपरेशन होता है जैसे मुस्लिम बच्छों में तो बच्पन में कर देते हैं वो काट देते हैं अब क्या अब तुम बड़े हो गए हो तो तुम्हारा क्या करना पड़ेगा ओपरेशन से लोग कट लगाना पड़ेगा इसे तो शेन नहीं कर पाओगे लेकिन दो दिन की प्रोशेस में बिल्कुल ठीक कितने दिन में दो दिन में तो किसी को घबराने के जुटते नहीं है दूसरा आपके लिंक में एक ही होल होना चीए और वह भी सही होना चाहिए इसा नहीं कि इ इस पॉटी आपको कुछ भी आपको शमश्यालगती है इस प्रकार चीए तो यह इस प्रकार चाहिए अडिकल अब इसमें आपको कुछ ब्याप शमश्याट लगते हैं बता सकते हो स्युवंडiquement हैं तो बता सकते हो मेरे को प्रफिजियकल का फोइंट है नापते नापते हैं मेडिकल में के टो पूराइस होना होगा अगर आप को बोलत उना भी लेते किसी को दिया दूसाником टला शेशे से किसका है फिजिकल का है तो फिजिकल के समय चेक होगा लेकिन चलो फिर विन आप लेते हैं को तकलीप है और कोई पॉइंट रहे गया तो तुम याद दिला सकते हो भाई कि यहां पर इसे चेक होगा पूरा नॉर्मल अभी इसका जो सीना है वह है एक फोर फुला है एक फोर से नाइन्टी यह निए छे सेंटिमेटर इसने सीना फुला दिया पांस सेमी का फुलाव आपका होना चाहिए और कोई पॉइंट कोई नहीं है तो भाई यह इस प्रकार च टेस्ट आपके कोई सक्षावाल रहे गए तो आप पूछ सकते हैं अगर आपको कोई भी डाउट है है कि टॉंग टाई है कि मिला था कब आर्मी का आर्मी में मिला ना हाँ ऐसे जिदी में नहीं मिलता है हाँ टेटू यह सही याद इलाया द्या रगना टेटू का मेडिकल अब टेटू अभी मिठवा लेना अगर किसी के है धार में के टू के लावा कोई भी टेटू मान नहीं होगा किसी के टेटू इसने अठवा लिए पिछली बार अगर टेटू कहां के टेटू है हाँ यह इसे पोइंट से उसमें भी उसका काम हो गया था जीवन मंडल है फिर काम करवाया था तो तुम्हार को प्रोब्लम ना हो इसलिए टेटू में मिटा लेना भाई ठीक है बाभारात मोटागी यह ओके बाए